Guys welcome back to IndianSoldier1. भाई चार दिन बचे हैं, सिर्फ चार दिन है तुम्हारे पास, जहां जाना है घूमना है घुमाओ। बिकॉज वैसे एक बात बताऊं, दिल्ली एनसीआर की हालत पॉल्यूशन वाइज बिल्कुल भी ठीक नहीं है। नॉर्थर्न इंडिया की बेसिकली हरियाणा और पंजाब में भी सेम हालात हैं और सांस नहीं ली जा रही भाई। चार दिन के लिए मैं तो हो रहा हूँ गायब, आठ तारीख को वापस आऊँगा क्योंकि मैं जा रहा हूँ अभी योटनहाइम, जो जो उत्तराखंड और हिमाचल है ना, मैं उसको अब योटनहाइम बोलता हूँ वहाँ के पहाड़ों को। तो आ, मैं वापस आऊँगा क्योंकि चार दिन बाद फिम्बल विंटर स्टार्ट हो रही है, RAGNAROK की लड़ाई हो रही है। एस क्रेटोस हम जाएंगे एसगार्ड में, दो चार गॉड्स हैं, उनको चांटे चूटे लगाएंगे और उनको समझाएंगे कि do not mess with God of War. और इस बंदे को भी इस बंदे को भी हमें बचाना है, ठीक है। आ, ये बंदा मेरे ख्याल से हमारा काफ़ी सहायक बंदा रहेगा, हो सकता है बीच में हमें बैक स्टैप भी कर दे। वेल मेन चीज़ ये बता दूं मैं भाई, इस वीडियो के अंदर मैं कोई भी spoilers के बारे में बात नहीं करना चाहता। स्पॉयलर से याद आया, बहुत शैतान है भाई जनता, कमेंट सेक्शन में बिल्कुल नहीं, ये मतलब बहुत बदतमीजी हो रही है कमेंट सेक्शन में भाई। मैं बता, पहले बता रहा हूँ ये गलत है, तुम लोग spoilers देख रहे हो तो हमें मत दिखाओ भाई। और तुम लोगों में से जिन लोगों ने अभी तक spoilers अवॉइड करे हैं भाई, दिल से रिस्पेक्ट भाई। मैंने एक वीडियो नहीं देखी भाई, स्पेशली जो trailers, official trailers PlayStation channel पे जो थे, बस वो सब कुछ देखा है, एक भी लीक वीडियो मैंने नहीं देखी भाई। Thankfully I have avoided it as much as possible. Comment section में फिर भी तुम लोग शैतानी कर देते हो, थोड़ा बहुत बता देते हो, लेकिन प्लीज़ भाई मत बताया करो, मत स्पॉइल करा करो। तुम लोगों ने अपने लिए स्पॉइल कर ली गेम, दैट्स ओके, तुम्हारी मर्जी जो मर्जी करो, लेकिन प्लीज़ बाकी सबके लिए मत करना। एक छोटी सी रिक्वेस्ट भाई, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ये वीडियो होने वाली है क्वेश्चन से रिलेटेड, गॉड ऑफ वॉर 2018 के अनआंसर्ड क्वेश्चंस जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ। प्रॉबेबली ये लास्ट वीडियो होगी गॉड ऑफ वॉर RAGNAROK की रिलीज से पहले RAGNAROK के ऊपर। और नो uh, spoilers मैंने पहले ही बता दिया आपको। अगर आपके भी कुछ क्वेश्चंस हुए मेरे से अलावा जो 2018 गॉड ऑफ वॉर 2018 ने आपके लिए आंसर नहीं करे, तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर डिस्कस करेंगे। अच्छा एक चीज़, uh, पहली बात तो ये कि God of War Ragnarok starting में ही जो मेरा बेसिक क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन वो ये है। हाँ देखो भाई 2018 से रिलेटेड थोड़े से spoilers होंगे। अगर 2018 गॉड ऑफ वॉर नहीं खेली है आप लोगों ने तो भैया यहीं बिल्कुल गेम, इस वीडियो को स्टॉप कर दो, गेम पहले खेल लो, उसके बाद ये वीडियो देख लेना। और अगर आपने 2018 गॉड ऑफ वॉर खेली हुई है तो बिल्कुल इसको कंटिन्यू करो। पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि गॉड ऑफ वॉर 2018 की तरह क्या इसके अंदर भी हमें नो कट कैमरा एंगल देखने को मिलेगा? Not a single cut camera angle है इन गॉड ऑफ वॉर 2018। मतलब अगर आप उस गेम को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक खेलते हो, आप लोगों ने खेली भी होगी, अगर आप मरते नहीं हो उस गेम में तो गेम एक बारी भी कैमरा जो है, कैमरा एंगल कट नहीं होता। और इस कैमरा एंगल ना कट होने के एक फ़ायदा है, एक नुकसान है। फ़ायदा ये है कि बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है भाई, इट लुक्स अमेजिंग। मतलब आपका फोकस आपके कैरेक्टर्स के ऊपर से कभी नहीं हटता, आप हमेशा अपने कैरेक्टर्स के आसपास रहते हो, आपको पता होता है कि उनके दिमाग में, उनकी कन्वर्सेशंस में एक्चुअली में क्या चल रहा है। तो ये एक बहुत अच्छा प्लस पॉइंट है। इसका एक नेगेटिव पॉइंट ये है, नेगेटिव नहीं बोलूँगा, लोग इस चीज़ को भी डिस्कस कर रहे थे कि यार अगर कैमरा एंगल कट नहीं होगा तो ऑफ फार या ऑफ स्क्रीन, मान लो जैसे मैग्नी एंड मोडी का जो वो था गेम प्ले था, मतलब उनके साथ जो फाइट थी उसके अंदर जो भी मैग्नी एंड मोदी को थॉर और ओडिन ने बोला, वो एक्चुअली में हमें पता कैसे चला कि उन लोगों ने कन्वर्सेशन में क्रेटोस और एट्रेस को बताया, हमें ऐसे पता चला, हमें नहीं पता चला कि एक्चुअली में वो खड़े होकर वहाँ पे एसगार्ड में क्या डिस्कस कर रहे थे। तो हमें इस बारे भी मेरे ख्याल से कुछ कन्वर्सेशन ऐसी नहीं देखने को मिलेगी कि थॉर और ओडिन और हाइमडाल और फ्रेया ये सब ऑफ स्क्रीन एसगार्ड में अपनी अपनी रेल्म्स में क्या डिस्कशन कर रहे हैं रिगार्डिंग क्रेटोस एंड एट्रेस। ये हमें तभी पता चलेगा जब ये कैरेक्टर्स हमारे सामने हमारी स्क्रीन पे आएंगे, मेरे ख्याल से ऐसा ही कुछ होगा। तो आपको क्या लगता है, मतलब ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है मेरे हिसाब से तो भाई, this is one of the best things, because ये स्टोरी नरेशन का एक बिल्कुल यूनिक आइडिया है जो गॉड ऑफ वॉर 2018 के साथ मुझे बहुत ज़बरदस्त इंप्लीमेंटेशन लगी थी इस चीज़ की। तो ये भाई इस बारी भी है। ये बात कॉरी बार्लोग और एरिक विलियम्स इन दोनों ने कंफर्म भी करा था कैप्टन कूबा की एक वीडियो में, क्योंकि ये दोनों लाइव स्ट्रीम पे आए थे तो इन्होंने ये बात कंफर्म करी थी कि there will be no camera cuts in this game as well. तो ये बहुत बड़ी चीज़ है भाई। इसके बारे में आप क्या कहते हो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है, गॉड ऑफ वॉर 2018 में जो अनआंसर्ड है मेरे हिसाब से वो है वो जो क्या नाम है उसका, Jormungandr, world serpent. World serpent का हॉर्न किसने ब्लो किया था जब एट्रेयस वॉज सिक, जब फ्रेया उसका इलाज कर रही थी तो पीछे से एक हॉर्न ब्लो होता है। मिमीर भी कहता है कि someone someone called the Jormungandr, किसी ने वर्ल्ड सर्पेंट को बुलाया है, तो वो कौन है? मेरे ख्याल से जो मेरी जो मेरे को लगता है ना, वो होनी चाहिए एंग्राबोडा या फिर ओडिन। I think I think इन दोनों में से कोई एक होना चाहिए, बट कुछ भी हो सकता है भाई, पता नहीं। तीसरा क्वेश्चन भाई, फे फे कौन थी? कौन थी ऐसे कि हमें ये तो पता है वो जायंट थी और मतलब एट्रियस की माँ और इन भाई साहब की वाइफ थी, बट एक्चुअली में फे कौन थी, like how did she look and actually में मतलब उसका क्या रोल था uh, जब उसने योटनहाइम में जाके जो वहाँ के जायंट्स हैं उनसे उस, उसने क्या बात करी थी बेसिकली। तो वो सारी चीज़ें मैं चाहता हूँ कि वो हमें पता चले। लेकिन प्रॉब्लम उसमें फिर यही है, सेम प्रॉब्लम है कि हमें बैक स्टोरी कैसे पता चलेगी अगर कैमरा एंगल ही कट नहीं है। मतलब अगर कुछ बैक में हुआ होगा, मतलब फेस से रिलेटेड कुछ वो दिखाना चाहेंगे कि फे वहाँ पे है और मतलब वो देखो फे ये बातें कर रही है जायंट से, तो वो हमें कैसे पता चलेगा भाई अगर कैमरा एंगल, वो उन्होंने ये कंफर्म करा था कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कोई कैमरा कट्स नहीं है, तो this is this is unique, ये ये हमें पता चलेगा God of war RAGNAROK खेलने के बाद ही, ठीक है, फे के बारे में। This was my third question. My fourth question is कि क्या बैक ट्रैकिंग होगी इस गेम के अंदर, क्या टाइम ट्रेवल होगा? अब टाइम ट्रेवल से रिलेटेड मैं आपको एक बात बता दूं, टाइम ट्रेवल होने के एक तो चांसेस मेरे को इसलिए भी लगते हैं because time travel 2018 God of War में भी था, लेकिन हमारे कैरेक्टर के साथ नहीं, एक दूसरे कैरेक्टर के साथ जिसका नाम वर्ल्ड सरपेंट था। Because मिमीर ये कहता है, मिमीर ने ये बात साफ बोली थी कि थॉर और वर्ल्ड सरपेंट का जो बैटल हुआ था उसके अंदर इतनी ज़बरदस्त तरीके से उसने म्योलनीर वर्ल्ड सरपेंट को मारा था कि he travelled back through time. तो वो जब 2018 में वर्ल्ड सरपेंट आपको वहाँ पे दिख रहा होता है, बेसिकली वो टाइम में वापस आया होता है। वो वर्ल्ड सरपेंट फ्यूचर से 2018 वाले एरा में जो गॉड ऑफ वॉर का एरा था उसमें आया होता है। तो इसके चलते हुए तो हमें टाइम टाइम ट्रेवल देखने को मिलना चाहिए, बट गॉड ऑफ वॉर के अंदर ये पहली बार नहीं हुआ time travel. God of War के अंदर ये time travel God of War 2 की एंडिंग के पास भी हुआ था। अगर आप लोगों ने गॉड ऑफ वॉर 2 खेली थी कभी किसी ने, तो मैं आपको बताया था, ये थोड़ा सा स्पॉइलर है, बट मुझे पता है अभी बहुत सारे लोग गॉड ऑफ वॉर 2 नहीं खेलना चाहते, वो खेलना चाहते हैं RAGNAROK. गॉड ऑफ वॉर 2 के अंदर जब क्रेटोस ओलंपस को डिफीट करने के लिए टाइटन्स के पास जाता है, बेसिकली टाइटन्स भी जायंट्स ही समझ लो, वो भी जायंट्स होते हैं भाई, बहुत बड़े बड़े मॉन्स्टर टाइप वो लोग होते हैं, एंड उनके पास जाता है उनसे हेल्प मांगने के लिए कि जूस को डिफीट करना है, तो he goes back through time and फिर वो टाइम ट्रेवल करके क्रेटोस के साथ वापस आते हैं to defeat Olympus and Zeus. तो वो चीज़ जो है मैं देखना चाहता हूँ कि क्या क्रेटोस वापस जाएगा फे के पास और जायंट्स के पास और मतलब लेके आएगा वापस उनको इन RAGNAROK, क्या ऐसा कुछ होगा या नहीं? Because योटनहाइम के अंदर 2018 वाले के अंदर तो जायंट्स मर चुके हैं, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ यहाँ पे एंगल ज़रूर होगा। अच्छा, इसके अलावा जो एक बहुत मेजर क्वेश्चन है, ये भी मतलब ये सारे मेजर क्वेश्चंस थे, लेकिन एक चीज़ जिस पे मुझे बहुत ज़्यादा डाउट हो रहा है, क्या हमें क्रेटोस की डेथ देखने को मिलेगी? एज वो जो म्यूरल था एंड के अंदर जहाँ पे दिखाया हुआ था कि क्रेटोस मरा हुआ है एट्रेस के हाथों में, वो चीज़ क्या सच होगी या फिर क्रेटोस इस चीज़ को चेंज कर देगा? चेंज इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि एक डायलॉग है 2018 का बहुत फेमस क्रेटोस का, और वो as a like inspiration dialogue भी बहुत जगह पे यूज़ करा जाता है। वो क्रेटोस का डायलॉग ये है कि fate is another lie told by the gods, nothing is written that cannot be unwritten. तो मतलब जो किस्मत होती है या फेट होती है वो एक झूठ है जो भगवानों ने फैलाया हुआ है, कहीं पे भी कुछ ऐसा लिखा नहीं हुआ जिसको अनलिखा ना कर सको। मतलब कोई किस्मत ऐसी लिखी नहीं गई है कि मतलब ये लिख दिया ना ये पत्ता हिलेगा तो ये पत्ता हिलेगा बस, नहीं तो लिखा नहीं हुआ तो वो पत्ता नहीं हिल सकता। मतलब वो वाली चीज़ बेसिकली क्रेटोस ने बोली थी कि अगर किसी की मौत लिखी हुई है या ऐसा कुछ नहीं है कि उसने लिखी हुई है तो वो मरेगा ही मरेगा, वो बच भी सकता है। तो क्रेटोस पहले बहुत बार मर के वापस आ चुका है मेरे ख्याल से 2 या 3 या 4 बार, तो पहली वाली गॉड ऑफ वॉर जो ओलंपस वाली थी उसके अंदर। तो ग्रीक माइथोलॉजी में क्रेटोस ने डेथ को डिफीट करा है, लेकिन क्या इस बारी वो कर पाएगा या नहीं, ये क्वेश्चन देखना होगा हमें in God of War Ragnarok. इसका आंसर क्या होगा। अच्छा, इसके अलावा बहुत सारे क्वेश्चंस, पता है क्वेश्चंस की तो लाइन लगी हुई थी। मैंने एक्चुअली में कहीं मतलब गलती कर दी, मैंने जॉट डाउन नहीं करा, मैंने लिखे नहीं कहीं पे, बट ये जो थे ना, ये चार पांच क्वेश्चंस तो ऐसे थे कि मतलब इनके आंसर्स तो भाई चाहिए, मतलब ये तो पता चलना चाहिए कि क्या है। अब इसके अलावा जो क्वेश्चंस है ना वो गेम प्ले से रिलेटेड बेसिकली ज़्यादा हैं, विजुअली अपीयरेंसेस से रिलेटेड ज़्यादा हैं। जैसे कि एसगार्ड कैसा दिखेगा, लाइक एक्चुअली में एसगार्ड देखने में कैसा होगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने असैसिन्स क्रीड वैल्हला या फिर मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की मूवीज़ देखी हैं तो उसके अंदर एसगार्ड जो है बहुत ही आलीशान, सोने चमचमाता हुआ, लाइक जैसे कहते नहीं हम हमारे इंडिया में बोला जाता है सोने की लंका होती थी, तो वैसे ही मतलब प्रॉपर एकदम बढ़िया एडवांस टाइप की मशीनरीज हो गई वहाँ पे, सोने से मतलब हर चीज़ बनी होगी। एल्फाइम बेसिकली, जैसे एल्फाइम की जो रेलम है वो काफ़ी सुंदर थी, उसके अंदर मतलब प्रॉपर मार्बल वर्क और बहुत कुछ दिखा रखा था अच्छे से। तो क्या वैसा होगा एसगार्ड, उससे भी अच्छा होगा, या फिर एसगार्ड होगा बिल्कुल झोपड़पट्टी टाइप, मतलब बिल्कुल ही पता नहीं ख़त्म, ठीक है ना। तो कुछ नहीं पता, like I we don't know. Asgard जो हमारे सामने आएगा, जब हम ट्रैवल करेंगे एसगार्ड में तो हमें देखने को मिलेगा। अच्छा, एक चीज़ जो एक कैरेक्टर है जिसको मैं देखना चाहता हूँ, नॉर्स माइथोलॉजी से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ी हैं वैसे वैसे ऑनलाइन, और आप लोगों को भी पढ़नी चाहिए, लेकिन उसमें थोड़े बहुत spoilers हो सकते हैं बिकॉज जो एक्चुअली में इवेंट्स हुए थे नॉर्स माइथोलॉजी के जो लिखे हुए हैं वो ही इम्प्लीमेंट करे गए हैं इस गेम के अंदर, तो हो सकता है आपको कुछ ऐसा पता चल जाए जो आप ना चाहते हो, गेम आपके लिए स्पॉइल ना करे तो तो वो चीज़ें आपको हो सकता है पता चल जाए। लेकिन एक चीज़, एक कैरेक्टर ऐसा है ओडिन से रिलेटेड, जो 2018 गॉड ऑफ वॉर के म्यूरल्स के ऊपर जब हमें ओडिन के जो वो पूरा दिखाया जाता था कि ओडिन यहाँ गया, ओडिन वहाँ गया, ओडिन ने ये करा, ओडिन ने वो करा, जब मिमीर हमें बताता था तो ओडिन हमेशा जो डिपिक्ट किया गया था वो डिपिक्ट किया गया था ऑन स्लेपनीर। अब वो स्लेपनीर क्या है, वो एट लेगेड हॉर्स है ओडिन का, और वो बहुत पावरफुल हॉर्स माना जाता है, मतलब वो अपने आप में एक एनिमी है, अपने आप में एक बॉस फाइट होगी उस हॉर्स से मेरे ख्याल से। तो वो हमेशा डिपिक्ट किया गया है एज एट लेगेड हॉर्स। और अगर आपको थॉर मूवी याद हो, सबसे पहले वाली थॉर मूवी, तो उसके अंदर भी जब ओडिन थॉर के पास आता है और थॉर और लोकी ये होते हैं फ्रॉस्ट जाइंट्स के पास, उनसे लड़ रहे होते हैं, तो वहाँ पे ओडिन उस वॉर को स्टॉप करने आता है, तो वो आता अपने स्लेपनीर के ऊपर है, उसी घोड़े के ऊपर जिसकी आठ टांगे होती हैं, और वो बहुत हैवी और बहुत ही ईविल घोड़ा माना जाता है इन नॉर्स माइथोलॉजी। तो क्या वो हमें देखने को मिलेगा या नहीं? I am pretty sure कि वो देखने को मिलेगा, बिकॉज हमें यार वो म्यूरल्स के ऊपर जब 2018 में दिखा था तो ऑब्वियसली वो भी होना चाहिए as a character in God of War Ragnarok. तो ये कुछ क्वेश्चंस थे भाई जो मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाहता हूँ। अच्छा, पता है क्या यार, वेलापंती में ना कभी कभी क्या होता है कि अब मैं कुछ ना कुछ ना ढूंढता रहता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अब बिटकॉइन से आप पेमेंट करके इंडिया में games वगैरह खरीद सकते हो ऑनलाइन, बहुत सारे पोर्टल्स आ गए हैं और भी बहुत सारे आने वाले हैं। इसके रिलेटेड मैंने इंस्टाग्राम के ऊपर आप लोगों को एक आ, मतलब वो भी दिखाया था, अपनी ट्रांजैक्शन मैंने करी थी।
ऑल दो मैंने उसको रिवर्स करवा दिया बिकॉज अभी एक डिस्काउंट आने वाला है प्ले स्टेशन प्लस के ऊपर, तो मैंने सिर्फ वो टेस्टिंग के लिए ट्रांजैक्शन करी थी बिटकॉइन से। तो भाई बिटकॉइन से अब आप चीज़ें भी ले सकते हो। तो ऐसे ही वेले बैठे बैठे मैंने एक और चीज़ डिस्कवर करी जो मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो भाई ये है वर्ल्ड मैप, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बता दूं, जो ये मिडगार्ड जिसे बोला जाता है ना, मैंने पूरा पढ़ा इसके बारे में। मैं आप लोगों को थोड़ी सी एक इनसाइट दे दूं, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, बहुत लोग मिडगार्ड को ये समझते हैं गॉड ऑफ वॉर के अंदर या, या नॉर्स माइथोलॉजी के अंदर कि ये पूरा मिडगार्ड है, लाइक अर्थ इज मिडगार्ड, लेकिन नहीं, यहीं पे हम लोग गलत थे हमेशा से। मैंने जब इसके ऊपर पूरी रिसर्च करी, और बहुत लोगों को हो सकता है ये बात पहले से पता भी हो, मुझे, मुझे क्लैरिटी नहीं थी इसके ऊपर। मिडगार्ड बेसिकली इस रीजन को बोला जाता है जिसको एक्चुअली में नाम दिया जाता है स्कैंडिनेविया, आइसलैंड, नॉर्वे और स्वीडन। ये वाला जो एरिया है ना, अपर स्वीडन, नॉर्वे और आइसलैंड, बेसिकली ये इतना एरिया जो है दिस कम्स अंडर मिडगार्ड। अब जो बाकी के रेल्म्स है वो अर्थ पे नहीं है, मतलब एसगार्ड वगैरह वो यहाँ पे नहीं दिखाए हुए, लेकिन मिडगार्ड जब रेफर किया जाता है तो इसको किया जाता है। और जो ये थ्योरी बोली गई थी ना कि जो वर्ल्ड सरपेंट है वो पूरे मिडगार्ड को सराउंड करता है, तो बेसिकली दे मेंट कि वो वर्ल्ड सरपेंट की जो लेंथ है वो इतनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो उसका मतलब ये नहीं था कि पूरी अर्थ को ऐसे यहाँ से लेकर पूरा इतना लंबा वर्ल्ड सरपेंट है कि वो पूरी अर्थ के गोले को ऐसे खा के बैठा हुआ है, नहीं। This is what they meant कि मिडगार्ड ये है। और मैं आपको बता दूं, आइसलैंड में आज भी इन गॉड्स को माना जाता है, थॉर और ओडिन को। ये बात मैंने पहले भी एक वीडियो में बताई थी कि आज भी जब सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं, जैसे अब, अब ये विंटर्स का टाइम चल रहा है, तो यहाँ पे आइसलैंड में यही बोला जाता है सर्दी आने से पहले कि फिम्बल विंटर आ रही है। सो, uh, मैं आपको एक चीज़ दिखाऊं, एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़, मतलब लाइक यहाँ पे जो, जो, एरियाज़ के नेम है ना, वो भी कैरेक्टर्स के ऊपर है भाई। एक्चुअली में जो, जो गॉड्स से, ये देखो हेला, ठीक है ना, ओडी, मतलब ओडिन से रिलेटेड है कुछ ना कुछ। आपको यहाँ पे सारे, अगर आप जूम करोगे ना इनके मैप के ऊपर, तो आपको बहुत कुछ देखने मिल जाएगा। इनफैक्ट अगर आप डालोगे ओडिन आइसलैंड, तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें भाई लोगों ने सॉफ्टवेयर मतलब कंपनीज खोली हैं ओडिन के नाम से, ठीक है ना, जगह है ओडिन, जैसे इस, इस शहर का नाम ओडिन है, ठीक है ना, तो ओडिन रेंजनविक और बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे थॉर से रिलेटेड भी मिल जाएंगी। थॉर अगर आप डालोगे तो ये देखो कितनी सारी जगहें हैं थॉर से रिलेटेड, थॉर नॉर्डिक विला थॉर, ठीक है ना, और ऐसे ही फ्रेया से रिलेटेड भी बहुत सारी जगह हैं आइसलैंड के अंदर। These are all genuine characters जो मतलब गॉड्स थे इनके यहाँ पे। और देखो आप, uh, अब यहाँ पे ना फ्रेया को बेसिकली फ्रेया जे ए लिखा जाता है, तो वो एक तरीका होता है लिखने का। तो फ्रेया गेस्ट हाउस और फ्रेया से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी आइसलैंड में, स्वीडन में और साथ में नॉर्वे में। तो बेसिकली जो स्कैंडिनेविया वाला एरिया है जहाँ पे नॉर्स माइथोलॉजी को पूरा फॉलो किया जाता है, तो वहाँ पे आपको इन गॉड से रिलेटेड और एक्चुअली में उन रेल्म से रिलेटेड आज भी जगहें मिल जाएंगी। आप वहाँ पे जाओगे, उन लोगों से अगर बात करेगा कोई तो definitely they know about all of this, और उनके तो लिटरली जगहों के नाम हैं इन सारी चीज़ों से रिलेटेड। तो ये मैं एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन, क्या है कि भाई बैठे बैठे हम जब बिटकॉइन से रिलेटेड कुछ चीज़ें करते हैं ना, तो ऐसी चीज़ें भी बीच बीच में हम ढूंढते रहते हैं।
सिवाय स्टडी मटेरियल स्टडी मटेरियल के भी और बहुत कुछ करा जा सकता है अगर आप मतलब इन्फॉर्मेशन के लिए जस्ट बैठो ऑनलाइन तो। तो this was something that I wanted to share with you guys. बाकी आप नीचे कमेंट सेक्शन में वो क्वेश्चंस डिस्कस करना भाई जो आप चाहते हो, जिनके आंसर्स आप चाहते हो God of war RAGNAROK के ऊपर। तो अब भाई निकलता हूँ मैं, मैं जा रहा हूँ भाई योटनहाइम, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, और I will be back and we'll play God of War together. And मिलते हैं भाई बहुत जल्दी एक और ज़बरदस्त वीडियो में। तब तक take care and bye bye.